Radhe Radhe everyone, how are you all? I hope that you all are fine and doing well. Welcome to my another new cooking blog. आज मैं फिर से हाज़िर हो गई हूँ एक healthy tasty and colourful recipe लेके। बट आज की रेसिपी कोई डिश नहीं है, बल्कि आज की रेसिपी है मीन्स प्रोसेस है कि मैं किस तरीके से अपने घर में ही सब्जियों में बहुत ज़्यादा यूज़ की जाने वाली इन बरियों को बनाती हूँ। देखिए कितनी खस्ती हैं, मैं हाथों से ये तोड़ रही हूँ और आराम से टूट रही हैं और क्रंची हैं बिल्कुल। तो ऐसी वाली बरियाँ मैं घर में देती हूँ। अगर घर में बरियाँ नहीं पारती, मार्केट वाली बरियाँ जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड होती हैं और टेस्टी नहीं होती हैं। तो बरियाँ ख़त्म हो गई थी, तो इस वजह से आज मैंने सोचा कि चलो बरी डालते हैं। तो इसके वजह से बरी को पारने के लिए या बनाने के लिए मैंने कल रात को ही दो किलो उड़द दाल, ये गोटा उड़द दाल है, इसे मैंने भिगो लिया था। आप गोटा आधा जो टूटा हुआ रहता है वो भी डाल सकते हैं। अगर हम होल नाइट सोक करेंगे ना तो बनियाँ बहुत अच्छी बनती हैं। तो रात को ही इसे भिगो के रख दिया गया था और सुबह उठकर मैंने इसे दो तीन बार वॉश कर लिया है। लेकिन चूँकि ये रात से भीगा हुआ है तो थोड़ा-थोड़ा पानी में झाग है। अब मैं इसका फ़ाइन पेस्ट बना रही हूँ। फ़ाइन मीन्स इस तरीके से थोड़ा दरदरा रहेगा और थोड़ा कम पानी डाल के हम इसका पेस्ट बनाएंगे। थोड़ा टाइम लगता है पेस्ट को बनाने में, लेकिन अगर हम ज़्यादा पानी डाल देंगे ना तो फिर बरियाँ हमारी बिल्कुल फ्लैट शेप की हो जाएंगी, उठी उठी सी नहीं होंगी। देखिए ये बैटर कितना मोटा है, मैं इसे निकाल रही हूँ इस तरीके से, तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी कितनी ज़्यादा थिक है। मैं बहुत पन, कम पानी डाल के दाल को मैंने मिक्सी में पीसा है और हल्का सा दरदरा है। सारा दाल पीसने के बाद मैंने यहाँ पर मिला दिया है वन टेबलस्पून भर के जीरा, मतलब गोटा वाला जो जीरा होता है वो नॉर्मल जीरा। उसके साथ ही मैंने वन टीस्पून यहाँ पर मिलाया है बेकिंग सोडा। अब मैंने ना बेकिंग सोडा मिलाने के बाद इसे फेंट लिया है, लेकिन मैं जहाँ पर बरियाँ पारूँगी वहाँ आ गई हूँ। मैंने छत पे बरियों को लगाया है, तो मैं छत पे आके इसे मिक्स कर रही हूँ। मतलब सोडा डालने के तुरंत बाद मैं छत में आ गई और इसे मैंने हाथों से फेंट लिया। हाथों से आपको इसे तीन से चार मिनट तक बहुत अच्छे से फेंट लेना है। उसके बाद इस तरीके से पानी में एक छोटा सा पोर्शन डाल के आप देखिए, अगर ये तैर रहा है मीन्स अच्छे से फेंट चुका है। अब हाथों को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, फिर हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लीजिए। एक बर्तन में पानी रखिए और उसे फेंकिए नहीं, क्योंकि जब हम बरियाँ डालेंगे ना तो उसकी ज़रूरत होगी। ऐसे हाथों में पानी लगाकर थोड़ा सा पोर्शन लेंगे हम, और ये बरी पारने का ही कपड़ा है, आप लोगों को इम्प्रेशन दिख रहा होगा। हम हमेशा इसी पर लगाते हैं और इसे धोकर फिर रख देते हैं, ताकि, क्योंकि ये वाइट कलर का अगर होता है ना तो ठीक रहता है, अदरवाइज़ कलर उसमें आ सकता है और अच्छी भी नहीं लगती है देखने में।
तो जब बरियाँ पारते हुए आपके हाथ में बैटर स्टिक होने लगे तो आप फिर से हाथों को पानी में एक बार थोड़ा सा डुबा लीजिए और उसके बाद फिर से बरियाँ देते रहिए। ये जो बरियाँ हैं ये मैं थोड़े बड़े साइजेस के दे रही हूँ, आप इन्हें मीडियम साइज़ के भी दे सकते हैं। इवन किसी को अगर मन करे कि नहीं मुझे इससे भी बड़ा चाहिए तो वो उस साइज़ का भी दे सकता है। हम लोग कोशिश करते हैं कि एक बार में पूरे साल के लिए सब्ज़ी में यूज़ की जाने वाली बरियों को एक बार में ही लगा लें। तो आज मैंने जो बरियाँ बनाई हैं वो पूरे साल भर के लिए है। दो किलो दाल का बरी हमने बनाया है तो ये पूरे साल भर हम लोगों का चलेगा। इस तरीके से छत पे मैं डालती हूँ और उसके बाद देखिए पूरा लग चुका है। उसके बाद जब ये सूख जाएगा ना, जैसे आज शाम को मैं उसे उतार लूँगी, उसके बाद फिर मैं कल इसे इसी तरीके से धूप में रखूँगी। फिर कल मैं इसे सारे कपड़े से उठार कर एक सूप में या बड़े जगह पे रखूँगी, उसे दो चार दिन के लिए धूप लगाऊँगी और मेरी खस्ती खस्ती इस तरीके की बरियाँ जो मैं सब्ज़ी में डालती हूँ तैयार हो जाएँगी। हम जो भी काम घर में करते हैं ना वो हमेशा ही बेटर होता है। तो अगर आप लोगों को मेरी ये पद्धति, ये विधि पसंद आई होगी तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और keep supporting me everyone. Thank you very much. Radhe Radhe and take care.